हाल ही में elon musk की कंपनी spacex ने अपना रॉकेट falcon 9 लॉन्च किया था, जिसने हमारे वायुमंडल में मौजूद आयन मंडल में एक बहुत बड़ा अस्थायी छेद बना दिया था, जिसने दुनिया भर में मौजूद जीपीएसओ की गांव फाड़ दी थी। मतलब वो छेद लगभग 300 किलोमीटर जितना बड़ा था, जिसे ठीक होने में लगभग 3 घंटे लगे थे। इसलिए आज हम इस video में जानेंगे कि अगर हमारे वायुमंडल में मौजूद आयन मंडल ऐसे चमन चमत्कारियों की वजह से पूरी तरह नष्ट हो जाता है तो हमारी प्यारी धरती का क्या हाल होगा। स्वागत है आपका हमारे बकचोदी वाला ज्ञान एपिसोड 62 में and I am Meet from TechMeetDC. तो इससे पहले कि आपका रॉकेट कहीं और छेद करने के लिए खड़ा हो जाए, शुरू करते हैं। पृथ्वी से लगभग 80 किलोमीटर के बाद का संपूर्ण वायुमंडल आयन मंडल कहलाता है। आयन मंडल को 4 परतों में बांटा गया है, जैसा आप इस तस्वीर में देख सकते हैं। पृथ्वी के लगभग 55 किलोमीटर के बाद से डी परत शुरू हो जाता है। डी परत के बाद ई परत है, जो अधिक आयनों से युक्त है। यह आयन मंडल की सबसे टिकाऊ परत है और इसकी पृथ्वी से ऊंचाई लगभग 145 किलोमीटर है। इसे केलनी हैवी साइट परत भी कहते हैं। तीसरी F1 परत है। यह पृथ्वी से लगभग 200 किलोमीटर की ऊंचाई पर है। गर्मियों की रातों में और जाड़ों में यह अपनी ऊपर की परतों में समा जाती है, बिल्कुल आजकल के निब्बा निब्बियों की तरह। अंत में आता है F2 परत, जो पृथ्वी से 240 से 320 किलोमीटर की ऊंचाई पर फैला हुआ है। आयन मंडल का सबसे महत्वपूर्ण काम होता है हमारे टीवी, रेडियो और मोबाइल फोन से निकलने वाले रेडियो तरंगों को परावर्तित करके वापस पृथ्वी पर भेजना, ताकि हम और आप दूर बैठे अपनी फैमिली, यार दोस्त और कुछ चीकू करने वाली तक अपनी बात पहुंचा सके, उन्हें देख सके और उनकी लोकेशन को ट्रैक कर सके। लेकिन अगर इन लालची करोड़पति वैज्ञानिकों की वजह से आयन मंडल का सर्वनाश हो गया तो तुम्हारे पास स्मार्टफोन होते हुए भी तुम अपने बाबू से ये तक नहीं पूछ पाओगे कि तुम्हारे बाबू ने खाना खाया या नहीं खाया। इतना ही नहीं, दुनिया भर की नेविगेशन सिस्टम ठप पड़ जाएंगी और जो ये तुम आसमान में शानदार नजारा देख रहे हो ये भी बनना बंद हो जाएगा, क्योंकि इसे बनाने में भी आयन मंडल का ही हाथ है। और तो और हमें सूरज की बहुत ही खतरनाक पराबैंगनी किरणों से बचाने वाली ओजोन परत भी आयन मंडल में ही पाई जाती है। इसलिए आयन मंडल गया तो ओजोन परत भी गया, और बिना ओजोन परत के सूरज की पराबैंगनी किरणें इंसानों को ऐसा रेलेंगी कि चीखें अंतरिक्ष तक पहुंचेगी। ओजोन परत के बिना धरती का क्या हाल होगा, इस पर मैंने एक पूरा video बनाया है, जिसे आप चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं। इस video में बस इतना ही। video पसंद आया तो लाइक ठोक के अपने दोस्तों में शेयर करो। और आपको क्या लगता है कि elon musk का ये रॉकेट हमारे पूरे वायुमंडल को बर्बाद कर देगा या नहीं, नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। और जो भी हमारे उस लाल वाले सब्सक्राइब बटन को फोड़ के बगल वाली घंटी दबाएगा तो उसे सपने में अंतरिक्ष की सैर कराई जाएगी। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक इस चैनल पर बहुत माल पड़ा है, जाओ जाके मजे करो।